नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शशांक राज और आप देख रहे हैं MEDICAL TOUCH। दोस्तों स्वागत है आपका MEDICAL TOUCH के एक और नए और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हाजिर हैं आपके साथ। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल जो ट्रीटमेंट है, एक प्राइवेट हॉस्पिटल में जो आजकल ट्रीटमेंट है वो इतना महंगा हो चुका है कि लगभग सभी कॉमन पीपल के लिए वो वहाँ पे इलाज कराना, ट्रीटमेंट कराना एक संभव नहीं है। तो उस केसेस में लोग अब आजकल तलाश कर रहे हैं goverment hospital में। तो goverment hospital में भी एक सबसे बड़ी मुसीबत, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ आती है दोस्तों कि goverment hospital का सिलेक्शन करना। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वही टॉपिक है कि दिल्ली के मशहूर पांच goverment hospital के बारे में हम बताएंगे, जहां पे आप एडवांस टेक्निक के द्वारा भी आप अपना वहां पे फ्री में इलाज करा सकते हैं। लगभग एक प्राइवेट हॉस्पिटल के जैसा भी वहां पे इलाज आपका बिल्कुल संभव है। और goverment hospital पांच दिल्ली के ऐसे top 5 hospital के बारे में हम बताएंगे, सारा कंप्लीट एड्रेस के साथ और उस हॉस्पिटल के बारे में बताएंगे, ताकि आप जब भी इलाज कराना चाहें किसी goverment hospital में तो आप इजीली वहाँ पे पहुंच पाए। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर MEDICAL TOUCH पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस चैनल MEDICAL TOUCH पे आपको नॉर्मली हॉस्पिटल के बारे में बताया जाता है। हम लोग ने ऑलमोस्ट दिल्ली के सारे हॉस्पिटल को भी, प्राइवेट हॉस्पिटल को भी Explore किया है। आप हमारे playlist पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो पांचवें नंबर पर हॉस्पिटल है वो है लोकनायक जयप्रकाश नारायण हॉस्पिटल। यह हॉस्पिटल दिल्ली में मौलाना आज़ाद कॉलेज के निकट दिल्ली गेट पर स्थित है। दोस्तों 1936 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा एक जेल को कन्वर्ट करके एक हॉस्पिटल के रूप में बनाया गया था और उस हॉस्पिटल का नाम इरविन हॉस्पिटल रखा गया था। फिर दोबारा उन्नीस सौ नवासी मीन्स 1989 में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा इस हॉस्पिटल का नाम LNJP hospital means Loknayak Jayaprakash Narayan hospital के नाम पर रखा गया। दोस्तों आपको इस हॉस्पिटल में कभी विजिट करना है तो न्यू दिल्ली स्टेशन से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर यह हॉस्पिटल स्थित है। तो और इस हॉस्पिटल में अगर बताएं तो 1600 बेड, लगभग 200 प्लस डॉक्टर और लगभग सभी तरह की ट्रीटमेंट, सभी तरह की यहाँ पे चिकित्सा आप उपलब्ध है। किसी भी तरह का चिकित्सा हो, जैसे गायनी का तो पेशेंट हो गया, हार्ट के पेशेंट होंगे, कार्डियोलॉजिस्ट पेशेंट होंगे, गैस्ट्रो के पेशेंट होंगे, लगभग ऑलमोस्ट सभी तरह की चिकित्सा यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आप चाहें विजिट करना तो इस हॉस्पिटल में बिल्कुल विजिट कर सकते हैं। और दोस्तों इसी लिस्ट में चौथे नंबर पे जो हॉस्पिटल है वो है डॉक्टर ram manohar lohia hospital. यह हॉस्पिटल दिल्ली बांग्ला साहब गुरुद्वारा है उसके नज़दीक है। और अगर आप इस हॉस्पिटल में अगर विजिट करना चाहेंगे तो दिल्ली स्टेशन से लगभग चार पॉइंट पाँच मीन साढ़े चार किलोमीटर के तकरीबन दूरी पे यह हॉस्पिटल स्थित है। दोस्तों 1932 में मीन्स 1932 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा एक चौवन बेडेड का हॉस्पिटल बनाया गया जिसका नाम विलिंडन हॉस्पिटल रखा गया था। आज भी कुछ लोग उस हॉस्पिटल को विलिंडन हॉस्पिटल के नाम से जानते हैं। सेम वही चीज़ इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्तर में उस हॉस्पिटल को कन्वर्ट करके, उस हॉस्पिटल को डेवलप करके और भी एडवांस टेक्निक्स उस हॉस्पिटल में लाके उस हॉस्पिटल का नाम डॉक्टर ram manohar lohia hospital रखा गया।
इस हॉस्पिटल में लगभग 1500 के करीब बेड हैं और लगभग 200 प्लस आईसीयू के बेड्स हैं और लगभग 100 से भी ज़्यादा यहाँ पे एडवांस डॉक्टर मौजूद हैं। पूरा ईयरली ईयरली इस हॉस्पिटल में लगभग 10 से 12 लाख लोगों को सेवा ये हॉस्पिटल प्रदान करता है। और दोस्तों इस हॉस्पिटल में भी लगभग सभी तरह की चिकित्सा मीन्स कोई भी तरह के ट्रीटमेंट अगर आप कराना चाह रहे हैं तो इस ट्रीटमेंट यहाँ पे अवेलेबल है। और दोस्तों इसी हॉस्पिटल में जो, इसी लिस्ट में जो तीसरे नंबर पर हॉस्पिटल आता है वो है GB Pant hospital, means Govind Ballabh Pant hospital. इस हॉस्पिटल का, यह हॉस्पिटल दिल्ली के राजघाट में स्थित है। इसका हॉस्पिटल का शुरुआत जो हुआ था 1961 में स्थापित कर दिया गया था इस हॉस्पिटल को। लगभग न्यू दिल्ली से चार किलोमीटर की दूरी पर यह हॉस्पिटल स्थित है। इस हॉस्पिटल में भी अगर देखा जाए तो 700 से ज़्यादा बेड अवेलेबल हैं, जिसमें 150 आईसीयू के बेड्स अवेलेबल हैं और लगभग 200 से भी ज़्यादा डॉक्टर्स इस हॉस्पिटल में अवेलेबल हैं। तो इस हॉस्पिटल में भी अगर आपको दोस्तों कभी भी विजिट करना है तो ये हॉस्पिटल न्यू दिल्ली स्टेशन से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर है, जो आप आसानी से हॉस्पिटल में विजिट कर सकते हैं। और दोस्तों इसी लिस्ट में अगर हम आगे बढ़ें तो दूसरे नंबर पे हॉस्पिटल है वो है safdarjung hospital. यह हॉस्पिटल अंसारी नगर में aiims मेट्रो के स्टेशन के नज़दीक है। इस हॉस्पिटल में लगभग 1500 से भी ज़्यादा बेड हैं और इस हॉस्पिटल में आईसीयू की बेड जो संख्या है वो कम से कम 190 है और लगभग 400 से भी ज़्यादा एडवांस डॉक्टर यहाँ पे अवेलेबल है। इस हॉस्पिटल को ब्रिटिश सरकार ने सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम पर जख्मी सैनिकों के इलाज के लिए बनवाया था। देश आज़ाद होने के बाद इंडियन गवर्नमेंट में इसको एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस करके सफदरजंग नाम रखा और सफदरजंग नाम से ये स्थापित किया गया। अगर आप सबसे यहाँ पे इस हॉस्पिटल में जाना चाह रहे हैं तो नियरेस्ट मेट्रो आप aiims है, aiims में उतर के आप इस जस्ट सामने safdarjung hospital में आप जा सकते हैं। और दोस्तों इस लिस्ट में जो नंबर वन पे हॉस्पिटल है वो है aiims हॉस्पिटल। aiims हॉस्पिटल का जो शुरुआत है, जो स्थापना है, वो 1956 में कर दिया गया था। यह hospital new Delhi railway station से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। जैसा कि हमने अभी आपको बताया, सफदरजंग और aiims हॉस्पिटल बिल्कुल आमने सामने है। aiims का ब्रांच कई शहरों में स्थित है, लेकिन दिल्ली अंसारी नगर में aiims जो है वो aiims का मेन क्वार्टर माना जाता है। इस हॉस्पिटल में अगर हम बताएं तो लगभग 2300 से ज़्यादा बेड हैं, 800 से ज़्यादा डॉक्टर्स अवेलेबल हैं, एक दस हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पे स्टाफ है और 500 प्लस मीन्स 500 से भी ज़्यादा यहाँ पे आईसीयू बेड अवेलेबल है और लगभग 50 से भी ज़्यादा डिपार्टमेंट इस हॉस्पिटल में अवेलेबल है। और aiims हॉस्पिटल में अगर बताएं दोस्तों तो यहाँ पे लगभग किसी भी तरह का इलाज अगर आप कराना चाह रहे हैं, लगभग ऑलमोस्ट सभी तरह का इलाज यहाँ पे संभव है। तो दोस्तों ये वीडियो थी दिल्ली के पांच goverment hospital जो बेस्ट हैं, जो आप सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर कभी भी आपको आपको ट्रीटमेंट या फिर आपको कभी कभी विजिट करना हो तो इन पांच हॉस्पिटल में आप बेफिक्र होकर जा सकते हैं। I hope दोस्तों ये कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं आपको फिर किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।